हेलो डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और आज का अपना टॉपिक है three dimensional representation of organic molecules compound आप बोलें, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत छोटी टॉपिक है, ये टॉपिक है किस क्लास का, Unit 12 है और Class 11 का है, ठीक है। Unit 12 Class 11, हाँ। तो उसमें देखिए wedge and dash projection diagram आज मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। अब बताना ये है कि ये है तो बहुत छोटा सा, पाँच छः मिनट में आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन हाँ पाँच छः मिनट का वीडियो है तो पूरे ध्यान से देखिए और मेरी बात को पूरे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि समझने के लिए सुनना और देखना, ऑडियो विजुअल आप लोग को तो फैसिलिटी है कि वैसे पढ़ना पड़ता है। हम लोग तो अपने ज़माने में इमेजिनेशन से ही पढ़ते थे कि टीचर समझा रहे होते थे और सोचते थे कि ऐसा होता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप लोग के पास तो सब साधन है, तो चलिए यहाँ पे देखिए wedge and dash projection diagram मैं आपको बताऊंगी कि क्या है और ये पढ़ना क्यों ज़रूरी है ये भी बता देती हूँ। ये पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि जब आप आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं तो वहाँ पे जब आप पढ़ेंगे स्टीरियो आइसोमेरिज्म ना, उस टाइम आपको wedge and dash projection diagram का बहुत बहुत यूज होता है। अगर आपको नहीं पता होगा तो आप सही सही स्टीरियो आइसोमेरिज्म नहीं बना पाएंगे, आर एस कॉन्फ़िगरेशन बनाना आपके लिए टफ हो जाएगा। बात आ रही समझ में? तो इसलिए Organic Compound का अलग अलग तरीके का आता है रिप्रेजेंटेशन का तरीका। तो यहाँ आपके सिलेबस में wedge and dash projection diagram है, वो मैं आपको डिस्कस करूँगी। जब ज़रूरत होगी, जहाँ पे जैसा जैसा ज़रूरत आता जाएगा वैसे वैसे मैं आपको बताती जाऊँगी। बहुत तरीका है रिप्रेजेंटेशन का, अलग अलग तरीका है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं हम लोग wedge and dash diagram में होगा क्या। अब video में आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आप लोग को कहूँगी कि अगर आपको चैनल अच्छा लगे, पढ़ाई अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें और लाइक शेयर भी करें, ठीक है। और सब्सक्राइब करना है कैसे, बेल आइकन के साथ करना है और ऑल पे दबाइएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले बच्चे और आप उसे देख सकें। और मेरी मेहनत सफल हो कि मैंने, मैं जो मेहनत करती हूँ बच्चों को समझाने सिखाने के लिए वो हो रहा है पूरा, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है, इसको आपको लिखना भी है अपनी कॉपी पर, क्योंकि आप ऐसे ही बेवजह छोड़ नहीं देना, लिख लेना। कभी भी जब मान लो होता है कभी कभी क्या ना, आपने पढ़ा तुरंत आपको याद हो गया, स्किप हो जाता है माइंड से, तो उस टाइम आपको क्या करना होगा, वीडियो नहीं खोजना होगा, अपनी कॉपी में आप ढूंढोगे और फटाक से आपको हो जाएगा काम आपका, ठीक है। तो सबसे पहली बात, तीन पॉइंट इसमें मैंने लिखा हुआ है, तीनों पॉइंट देख लीजिए, उसके बाद हम लोग बनाना सीख जाएंगे। देखिए, the bond lying in plane of the paper are depicted by using a non sorry normal line, यानी कि plane of paper. Three D figure का मतलब क्या होता है कि जो आपके, आप लोग थ्री डी मूवी आजकल देखते हैं, तो थ्री डी का मतलब होता है कि मतलब जैसे स्फेयर होता है ना उस तरह का, मतलब जो एक्स वाई एक्सिस में ही नहीं एक्स वाई जेड एक्सिस में काम करे, है ना। तो वो जो एकदम ओरिजिनल लगे, जो आपके आँख के सामने का भी, जैसे आप किसी आदमी को देखते हैं तो उसके पीछे का तो आपको दिखता नहीं है, सामने खड़ा है तो सामने दिखता है। तो लेकिन जब आप पूरी तरह से देख पाते हैं किसी चीज़ को घुमा के पूरी तरीके से, तो वो क्या हो जाता है, थ्री डी फिगर हो जाता है, है ना। प्लेन ऑफ पेपर पे क्या होगा, या तो फ्रंट दिखेगा या तो बैक दिखेगा, पूरा पूरा नहीं दिखेगा और अभी भी नहीं दिखेगा आपको। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक रिप्रेजेंटेशन का ऐसा तरीका बनाया गया जिससे आप इमेजिन करेंगे कि आपके फ्रंट पे ये है और बैक में भी आपके ये है, ऐसे आपको समझना है। तो यहाँ पे प्लेन ऑफ पेपर यानी जिस पे डायग्राम बनाया जाएगा तो नॉर्मल लाइन के साथ बने, जो ऐसे नॉर्मल लाइन हम लोग खींचते हैं वो बनाए, तो समझना है कि वो प्लेन ऑफ पेपर पे है वो लाइन, वो बॉन्ड कहाँ है, प्लेन ऑफ पेपर पे है। बाकी बचा जो प्लेन ऑफ पेपर पे नहीं होगा। तो यहाँ देखिए, a solid wedge represents a bond projected from the plane of paper towards the observer. तो यहाँ पे जब मैं Solid wedge बनाऊंगी आपको, है ना, तो Solid wedge जो होता है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करेगा, ये आपको याद रखना है। Solid wedge रिप्रेजेंट करता है bond projected from the plane of the paper towards the observer, यानी ऑब्जर्वर की तरफ, पेपर ऑफ प्लेन से ऑब्जर्वर की तरफ का दिखाता है कौन, Solid wedge. मतलब ये कहने का अर्थ है कि वो जो बॉन्ड है वो paper of paper of plane से ऑब्जर्वर की ओर जाएगा। ऑब्जर्वर जहाँ खड़ा है, ऑब्जर्वर की ओर जाने का मतलब जब आपका आँख जो देख रहा होता है उसी को यहाँ ऑब्जर्वर माना जाता है साइंस में, क्योंकि देखने का काम तो आँख ही करता है, है ना। तो ऑब्जर्वर की ओर जाएगा वो Solid wedge होगा। और जो डैश और ब्रोकन लाइन होगी, देखिए, और डैश और broken line represents a bond below the plane, मतलब below the plane thus away from the observer. यानी आप देखिए बिलो द प्लेन जाएगा तो ओबियस है कि आपके आपसे दूर जाएगा वो लाइन। वो लाइन क्या होगा, बिलो द प्लेन जाना है तो आप तो बिलो द प्लेन नहीं घुस जाएंगे, आप एक प्लेन ही में रहेंगे ना। तो क्या है, जो बिलो द प्लेन जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑब्जर्वर से दूर हो जाएगा। यानी कहने का अर्थ है कि बिलो द प्लेन हो गया, इट मीन्स कि अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर हो गया। कॉमन है ये, मतलब आप इसको समझ सकते हैं इस तरीके से भी, आप ट्रिकली समझ सकते हैं कि ब्रोकन लाइन, तो ब्रोकन लाइन कब बनता है, जब दूर हो कोई चीज़, दूर दूर की चीज़ को देखने के लिए आप लोग आ, मतलब होता है ना कि दूर के चीज़ को देखने के लिए हम लोग आँख को पूरा फैला देते हैं इस तरीके से करके, तो क्या होता है कि वो ब्रोकन लाइन आप समझेंगे कि वो ब्रोकन लाइन से दिखाया गया तो वो अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर है, यानी आपसे दूर है वो चीज़, ठीक है।
और कोई चीज़ नज़दीक हो तो वो सॉलिड सॉलिड दिख जाता है तुरंत, अचानक मतलब आपने आँख खोला और आपको दिखेगा तो क्या हुआ, वो सॉलिड हो गया, है ना। तो यहाँ पे दोनों बातें आपको समझाई गई कि Solid wedge बनेगा तो आप समझेंगे टूवर्ड्स द ऑब्जर्वर है, यानी ऑब्जर्वर की तरफ दिखेगा, और डैश वाला जो होगा वो अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर होगा। अब यहाँ पे जो रिमार्केबल बात है बच्चे, जो जनरली बच्चे गलती करते हैं, तो वो गलती आपको नहीं करनी है। Chemistry में आपको पूरा परफेक्ट होना है तो हर चीज़ जानना जरूरी है किस तरह से रिप्रेजेंटेशन होता है। तो मैंने यहाँ नोट करके लिखा है, आप भी लिख लेना, ये आपके एनसीईआरटी बुक में ही सिर्फ दिया है कि no wedge are shown in such a way that broad end of the wedge is towards the observer. यानी वेज को आपको ऐसे शो करना है कि ब्रॉड एंड जो होगा, जो फैला हुआ एंड है, वो ऑब्जर्वर की तरफ होगा। यानी बनाते वक्त आपको ये ध्यान रखना होता है कि ब्रॉड पार्ट ऑब्जर्वर की तरफ होगा और जो नैरो पार्ट होगा वो कहाँ जाएगा, अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर जाएगा। बात आ गई समझ में। अब फिगर्स बनाएंगे हम लोग, फिगर मैंने बना के नहीं रखा हुआ है, आपके सामने बनाऊंगी, आप सीखेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, मान लिया कि मेथेन का बनाइए, ठीक है, आपको आना चाहिए रिप्रेजेंटेशन का तरीका। तो मेथेन का क्या होता है, सी एच फोर होता है, होता है ना। तो आप क्या करेंगे, देखिए कार्बन को सेंटर में लिखते हैं, वो लिख दिया हमने, और ये आपका नॉर्मल लाइन से हो गया, तो ये आपका प्लेन ऑफ आपका क्या है, bonds in the plane of paper. ये कैसा हो गया, bonds on bonds in the plane of paper, जिस पे बनाया जा रहा है उस पर है, ठीक है। अब बारी आती है समझने वाली। आप देखिए, जो अगर ब्रोकन लाइन से शो किया जाएगा, ठीक है, तो देखिए यही कहना है कि ब्रोकन लाइन से आपने शो किया तो यहाँ पे क्या है, एच डाल दिया और डैश लाइन यूज़ करेंगे, Solid line, solid wedge, ठीक है। तो यहाँ गौर कीजिए, यहाँ पे चारों हाइड्रोजन डाल दिया, टेट्रावैलेंसी पूरा। तो अब क्या है, ये जो डैश लाइन था ये अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर था और ये टूवर्ड्स द ऑब्जर्वर था, और मैंने क्या कहा कि ऑब्जर्वर की तरफ जो होगा वो ब्रॉड होगा और ऑब्जर्वर से दूर जो होगा वो नैरो होगा। तो ध्यान दीजिए, ये जो है हमारा, ये क्या है, Dash wedge है, bond away from, away from observer. बस आपको ध्यान में तुरंत रह जाएगा, कभी नहीं भूलेंगे आप, ठीक है। अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर है, सिर्फ ध्यान रखिएगा। देखिए अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर यानी यहाँ ऑब्जर्वर नहीं है, ऑब्जर्वर इधर ही खड़ा है, इसलिए उसके तरफ क्या है, ब्रॉड लाइन खींची गई है। और यहाँ पे क्या है, ये चूंकि टूवर्ड्स ऑब्जर्वर जा रहा है, ये क्या जा रहा है, टूवर्ड्स ऑब्जर्वर जा रहा है, इसलिए ब्रॉड लाइन कहाँ है, इस तरफ है, क्योंकि ऑब्जर्वर कहाँ खड़ा होगा, ऑब्जर्वर की तरफ बॉन्ड जा रहा है, तो ऑब्जर्वर यहाँ है। तो ये आपका क्या हो गया, बॉन्ड्स टूवर्ड्स ऑब्जर्वर।
बात आई समझ में आपके? टूवर्ड्स ऑब्जर्वर। तो यहाँ ये चीज़ आपको देखना है, ध्यान रखना है कि ये Solid wedge टूवर्ड्स ऑब्जर्वर होता है और ये आपका Dash wedge away from observer होता है। और साथ ही साथ ध्यान रखिएगा बच्चों, बनाते वक्त जब आप कहीं भी बनाना तो ध्यान रखना कि ये जो अगर ब्रॉड लाइन, मतलब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम देते हैं ना तो वहाँ क्वेश्चन रहता है इस टाइप से लिखा हुआ, ध्यान रखना है कि ये इस तरीके से यहाँ पे चौड़ा लाइन खींचा गया है शो के लिए नहीं, ये समझने के लिए कि ये ऑब्जर्वर की तरफ है और ये अवे फ्रॉम ऑब्जर्वर है, ठीक है। तो ये नोट भी मैंने कर दिया है, आप लिख भी लें, प्रैक्टिस भी कर लें। और हमेशा जब कभी Wedge and dash diagram लिखें तो हिसाब से लिखें। अब बारी, अब आप कहेंगे कि दो नंबर का दो कार्बन होगा तो कैसे लिखेंगे, तो ये सिंगल कार्बन पे काम करता है, यही डबल बॉन्ड पे, डबल पे भी काम करता है, लेकिन उसको लिखना थोड़ा टफ होता है। इसके लिए और भी फॉर्मूलाज हैं, सी हॉर्स है, न्यूमैन प्रोजेक्शन है, तो वो जब आएगा आइसोमेरिज्म के अंदर तब मैं आपको फिर से बताऊंगी, एक ही जगह पे लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप सीख लें, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.